चौदह खान पान की बदलती तस्वीर। इसके प्रश्नोत्तर करेंगे आज हम प्रश्नों के उत्तर निबंध से। पहला प्रश्न है निबंध से, खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है? खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है? अपने घर के उदाहरण देकर इसकी व्याख्या करें। अपने घर के उदाहरण देकर इसकी व्याख्या करें। तो उसका उत्तर है, खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का मतलब, खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का मतलब देसी विदेशी व्यंजनों के मेल जोल से है। किससे है? देसी विदेशी व्यंजनों के मेल जोल से है। किसके? देसी विदेशी व्यंजनों के मेल जोल से है। उदाहरण के लिए जैसे एक परिवार में दाल चावल रोटी पूरी सब्जी बनाए जाए, बनाए खाए जाते हैं। एक परिवार में दाल चावल रोटी पूरी सब्जी बनाए खाए जाते हैं, तो उसी परिवार में चाउमीन बर्गर पिज़्ज़ा मोमो आदि आनंद से खाए जाते हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि मिश्रित संस्कृति का अर्थ है कि एक ही घर में जहाँ क्या बनाया जाता है, स्थानीय व्यंजन बनाए जाते हैं, तो वहाँ क्या बनाए जाते हैं और फास्ट फूड भी बनाए जाते हैं। वहाँ क्या बनाए जाते हैं? फास्ट फूड भी बनाए जाते हैं, विदेशी व्यंजन भी बनाए जाते हैं। जहाँ कह रहे हैं दाल रोटी चावल सब्जी इत्यादि बनाए जाते हैं, उसी परिवार में चाउमीन बर्गर पिज़्ज़ा मोमो आदि उसका भी क्या लिया जाता है, आनंद लिया जाता है। तो मिश्रित का अर्थ है कि दोनों प्रकार के व्यंजनों का क्या करते हैं, आनंद लेते हैं, खाए जाते हैं। वह क्या कहलाती है? मिश्रित संस्कृति कहलाती है। दूसरा प्रश्न है, खान पान में बदलाव के बदलाव के कौन से फायदे हैं? फिर लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित क्यों है? और खान पान में बदलाव के फायदे, खान पान में बदलाव के फायदे अब बताते हैं उदाहरण देकर। देख, पहला है खान पान में बदलाव के अनेक फायदे हैं, जैसे स्थानीय व्यंजनों का प्रचार प्रसार बढ़ गया। और क्या होता है, स्थानीय जो व्यंजन है उनका उनका क्या हो जाता है, प्रचार प्रसार बढ़ गया है, पहला। दूसरा हो जाएगा स्थानीय व्यंजनों जैसे डोसा इडली का स्वाद लेना, लेने अब दक्षिण भारत जाने की आवश्यकता नहीं रही। दूसरा क्या है, स्थानीय व्यंजनों जैसे डोसा, इडली का स्वाद लेने अब दक्षिण भारत जाने की आवश्यकता नहीं रही। तीसरा लिखेंगे, खाने की मेज पर व्यंजनों की विविधता बढ़ गई। अब जब पहले कम चीज़ें हुआ करती थी, अब क्या होगी, जो खाने की जो मेज़ है उसमें क्या हो गई हैं, विविधता बढ़ गई है, बहुत ज़्यादा व्यंजन होने लगे हैं। हम्म, अब चौथा है इसी में, कम समय में पकने वाले व्यंजनों की जानकारी तथा उपयोग बढ़ गया है। अब ऐसे ऐसे व्यंजन भी हैं जो क्या हैं, कम समय में पकने वाले व्यंजन की जानकारी तथा उप, उपयोग बढ़ गया है। कम समय में, जैसे हम लोग मैगी बनाते हैं, मैक्रोनी बनाते हैं, ऐसे ऐसे कई इत्यादि कई व्यंजन हैं जो क्या हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी क्या हो जाते हैं, पक जाते हैं। उनकी उपयोगिता क्या हो गई है, बढ़ गई है। इससे राष्ट्रीय एकता मजबूत हुई है और इससे क्या हुई है, राष्ट्रीय एकता भी मजबूत हुई है खान पान के बदलाव से। इन सभी फायदों के बाद भी लेखक इस बदलाव से चिंतित है। बदलाव से फिर क्या है, फिर भी लेखक इस बदलाव से लेकर क्या है, फिर भी चिंतित है। पहले तो मैंने खान पान में बदलाव के कौन से फ़ायदे हैं, फ़ायदे बताया मैंने कि स्थानीय जो चीज़ें होती हैं, व्यंजन होते हैं, उनका प्रचार प्रसार बढ़ता है। आज जो इडली डोसा इत्यादि ये ये हैं, दक्षिण भारत जाने की आवश्यकता नहीं है, हमें यहाँ ही क्या हो जाते हैं, उपलब्ध हो जाते हैं। आज खाने की मेज़ पर व्यंजनों की विविधता बढ़ गई है और कम कम समय में पकने वाले व्यंजनों की क्या होगी, जानकारी तथा उपयोगिता बढ़ गई है और इससे राष्ट्रीय एकता मजबूत हुई है। इससे क्या हुई, हमारी राष्ट्रीय एकता मजबूत हुई है। तो कहने का तात्पर्य है कि आजकल हमें खान पान के लिए अन्य जगह जाने की आवश्यकता नहीं, वह हमें स्थानीय हमारे स्थान में ही, हमारे जहाँ रहते हैं वहीं पे क्या हो जाते हैं, वो चीज़ व्यंजन हमें उपलब्ध हो जाते हैं, मिल जाते हैं। अब लेखक फिर कह रहे हैं कि फिर लेखक इस बदलाव को लेकर लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित क्यों है? अब इस बदलाव से चिंतित क्यों है लेखक? अब पहला उदाहरण कह रहे हैं, कुछ स्थानीय व्यंजन लुप्त होने के करीब हैं। क्या हैं? कुछ स्थानीय व्यंजन जो हैं लुप्त होने के करीब हैं। पहला हो जाएगा, क्या होगा? कुछ स्थानीय व्यंजन लुप्त होने के करीब हैं। जो स्थान, हमारे स्थानीय जो व्यंजन थे वह क्या हैं, अब लुप्त हो रहे हैं, उनका, उनको लोग कम पसंद करने लगे हैं। ठीक है, पहला क्या लिखेंगे हम, कुछ स्थानीय व्यंजन लुप्त होने के करीब हैं। दूसरा होगा, युवा पीढ़ी विदेशी व्यंजनों के सामने स्थानीय व्यंजनों की महत्ता कम तर समझ रहा है। और जो हमारे युवा पीढ़ी है, वह व्यंजनों के सामने स्थानीय व्यंजनों की महत्ता कमतर समझ रहा है। जो विदेशी व्यंजन है, उनको ज़्यादा महत्व दे रहा है। यहाँ के जो स्थानीय व्यंजन है, उनको कम महत्व दे रहा है। अब तीसरा देखेंगे इसी में बदलाव में चिंतित क्यों है? इस तीसरा है, स्थानीय व्यंजन तथा पकवान होटलों की वस्तु बनते जा रहे हैं। अब जो स्थानीय व्यंजन है, वह बड़े बड़े होटलों के ही वस्तु बनते जा रहे हैं। जो हमारे स्थान में, हमारे स्थानीय व्यंजन थे, वह अब कम मिलते हैं। केवल होटलों और रेस्टोरेंट बड़े बड़े होटलों में ही वह व्यंजन क्या हैं, दिखाई देते हैं, वहीं परोसे जाते हैं। इसलिए चिंतित है लेखक। नई पीढ़ी आधु, आधुनिकता के चक्कर में स्वाद का ध्यान रखे बिना विदेशी व्यंजनों को अपनाते जा रहे हैं। और जो आज की नई पीढ़ी है, वह आधुनिकता के कारण क्या कर रही है, वह स्वाद के चक्कर में क्या करते हैं, स्वाद के चक्कर में जो है, इस चक्कर में चक्कर में विदेशी व्यंजनों को अपनाते जा रहे हैं। क्या हो रहे हैं? विदेशी व्यंजनों को अपनाते जा रहे हैं, जिससे हमारे, जिससे स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। और इससे क्या होता है, विदेशी व्यंजनों से हमारे स्वास्थ्य पर क्या होता है, बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। हमारे शरीर में क्या होता है, नुकसान होता है। ठीक है, हमारे शरीर में आंतें सिकुड़ जाती हैं। इनके विदेशी जो अगर हम चाउमीन है, मोमो, पिज़्ज़ा, बर्गर इत्यादि ये खाते हैं तो इनसे हमारा शरीर क्या होता है, बहुत नुकसान होता है। हमारे स्वास्थ्य के लिए वह क्या है, हानि मतलब स्वास्थ्य के लिए प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है उसका। स्वास्थ्य में अच्छा नहीं है हमारे स्वास्थ्य के लिए, कहने का तात्पर्य है। अब इसके बाद तीसरा प्रश्न है, कह रहे हैं खान पान के मामले में स्थानीयता का क्या अर्थ है। अब स्थानीयता का क्या अर्थ है? अब किसी स्थान विशेष पर मिलने वाले व्यंजन अब अन्य स्थानों पर भी मिलने लगे हैं। क्या हैं? किसी स्थान पर विशेष मिलने वाले व्यंजन क्या हैं, अब अन्य स्थानों पर भी मिलने लगे हैं। कहीं पहले मिलते थे तो अब क्या हो गए हैं, हर जगह वह उपलब्ध हो गए हैं। जैसे मैंने बताया कि अब पिज़्ज़ा खाने दक्षिण भारत नहीं जाना पड़ेगा, बर्गर खाने, तो अब वो क्या हो जाते हैं, स्थानीय स्तर पर भी क्या हो जाते हैं, मिल मिल जाते हैं, मिलने लगे हैं वह।
खाने में अधिक व्यंजन उपलब्ध होने लगे हैं। यह राष्ट्रीय एकता बढ़ाने में सहायक सिद्ध होते हैं। क्या होते हैं? सहायक सिद्ध होते हैं। अब खान पान के मामले में स्थानीयता का अर्थ यह है कि खान पान के मामले में स्थानीय कुछ ऐसे व्यंजन जो किसी विशेष स्थान से जुड़े हो। ऐसे व्यंजन क्या हैं जो विशेष स्थान से जुड़े हो। स्थानीयता उसे कहते हैं जो क्या है, विशेष स्थान से जुड़े हो। उन्हीं के लिए वह स्थान प्रसिद्ध है। उन्हीं के लिए क्या है, वह स्थान प्रसिद्ध है। खान पान के स्थानीयता का अर्थ है जो विशेष स्थान से जुड़े हो और उन्हीं के लिए वह वह जगह स्थान क्या हो, प्रसिद्ध हो। जैसे मथुरा के पेड़े, आगरा के पेठे, मथुरा के पेड़े, आगरा के पेठे, नमकीन, दिल्ली के छोले कुलचे, दिल्ली के छोले कुलचे, मुंबई की पाव भाजी मशहूर है। तो स्थानीयता का अर्थ यह है। अब आ जाते हैं निबंध से आगे। कह रहे हैं, घर में बातचीत करके पता कीजिए कि आपके घर में क्या चीज़ें पकती हैं और क्या चीज़ें बनी, बनाई बाज़ार से आती हैं। इनमें से बाज़ार से आने वाली कौन सी चीज़ें आपके माँ पिताजी के बचपन में घर में बनती थी, पता कीजिए। अब मैं एक उत्तर भारतीय हूँ, परंतु आज मेरे घर में जितनी सरलता से रोटी, दाल, साग पकाया जाता है, उतनी ही सरलता से दक्षिण भारत के व्यंजन इडली, डोसा, सांभर आदि बनाए जाते हैं। हम विदेशी व्यंजनों जैसे बर्गर, नूडल्स बाज़ार से खरीद कर खाते हैं। लेखक के शब्दों में यही खान पान की मिश्रित संस्कृति है। क्या है? लेखक के नज़रों में क्या है? यही खान पान की मिश्रित संस्कृति है। जहाँ जहाँ क्या खाया खाया जाता है, दाल, चावल, रोटी, सब्जी खाते हैं, उसी रसोई में क्या बनाया जाता है, इडली, डोसा, सांभर आदि बनाए जाते हैं। तो यह क्या है, खान पान की मिश्रित संस्कृति है। अब है यहाँ खाने पक, पकाने और स्वाद के संबंधित कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हें स्वाद ध्यान से देखिए और इनका वर्गीकरण कीजिए। और इनको ध्यान से देखना है और क्या करना है, वर्गीकरण करना है, अलग अलग करना है। जैसे आ जाते हैं, पहला भोजन लिखा है, भोजन कैसे, भोजन कैसे पकाया स्वाद। अब सबसे पहले आ जाते हैं, ऊपर दिया गया है, सबसे पहले दिया है, हम आ जाते हैं दाल आ जाते हैं, ठीक है। अब अब दाल है, इसको क्या करते हैं हम? उबालना। क्या दाल को क्या करते हैं? उबालना। और इसका स्वाद कैसा है? नमकीन। फिर आ जाते हैं भात लिखा है दूसरे नंबर दाल के बाद। भात उबालना, फीका नमकीन होता है इसका स्वाद। फिर है रोटी। रोटी को क्या कर, कैसे पकाते हैं? सेकते हैं। इसका स्वाद कैसा है रोटी का? फीका मीठा होता है रोटी का स्वाद। पापड़। फिर है पापड़। पापड़ का स्वाद, पापड़ कैसे बनाया, पकाया जाता है? तलना, सेकना। और स्वाद कैसा है इसका? नमकीन। फिर आ जाते हैं आलू। आलू को कैसे पकाया है? उबालना। और स्वाद कैसा है इसका? नमकीन। बैगन। और बैगन इसको क्या किया जाता है? कैसे पकाया जाता है? तलना और भूनना। क्या किया जाता है? तलना और भूनना। इसका स्वाद कैसा है बैगन का? नमकीन और कसैला। कैसा है? नमकीन और कसैला। अब ये सब इसी में बताए गए हैं कि चौंक, चावल, कड़ी, इनको समझना है, शब्दों को समझे आपके कैसे बनाई जाती हैं, ये सब कर, आपने करना है। इन शब्दों को क्या अंतर है समझे, इन्हें बनाने के तरीके विभिन्न प्रांतों में अलग अलग पता कीजिए, करें। प्रांत में इन्हें कैसे बनाया जाता है। पिछले शताब्दी खान पान के बदलती हुई तस्वीर का खाका खींचे तो इस प्रकार होगा। अब कुछ खाका खींचे इस प्रकार होगा। सन साठ का दशक छोले भटूरे, सन सत्तर का दशक इडली डोसा, सन अस्सी का दशक तिब्बती चीनी भोजन, सन नब्बे का दशक पिज़्ज़ा पाव भाजी। इस प्रकार आप कुछ कपड़ों या पोशाकों की बदल तस्वीर का खाका खींचिए। और हमने क्या करना है, ऐसे ही जैसे यहाँ पे खान पान का दिया गया है, ऐसे हमने पोशाक का जो कपड़े पोशाकों की बदलती तस्वीर का भी क्या करना है, हमने खाका खींचिए और इसको क्या करना है, बनाना है। जन जैसे यहाँ पे दिया था सन साठ का दशक, तो ऐसे ही हमने क्या बनना है, बनाना है, ऐसे ही बनाना है खाका सन साठ। तो ये है सन साठ का दशक। तो साड़ी, ब्लाउज, लहंगा, चोली, सलवार, इस इस प्रकार से इसमें बनाना था, बनाना है। अब इसके बाद आ जाते हैं, मान लीजिए कि आपके घर में कोई मेहमान आ रहे हों, आ रहे हैं जो आपके प्रांत का पारंपरिक भोजन करना चाहते हैं। इन्हें खिलाने के लिए घर के लोगों की मदद से एक व्यंजन सूची मेन्यू बनाइए। और क्या करना है, हमने एक मेन्यू बनाना है। जैसे होटल रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वहाँ हमारे जैसे होटल जो वहाँ नौकर होते हैं, वहाँ जो वेटर होते हैं, वो हमारे हाथ में क्या देते हैं, सबसे पहले मेन्यू देते हैं। जैसे हम होटल में जाते हैं तो उससे वो हमारे हाथ में एक मेन्यू का एक पेपर होता है, वो हमारे हाथ में देते हैं।
और उसमें लिखा रहता है, जैसे रोटी तवा वाली, रोटी रुमाली, रोटी तंदूरी रोटी तंदूरी, मिस्सी रोटी, नान सादा, कुलचे, पूड़ी पूड़ी बेसन, कचौड़ी, दाल कचौड़ी, मटर पनीर, शाही पनीर पनीर मिक्स, आलू पालक, आलू गोभी, आलू सोयाबीन, आलू राजमा, आलू मेथी, कढ़ी पालक, बैंगन भरता, बैंगन का भुर्ता, कढ़ी गाजर बेसन, कढ़ी मिक्स, कढ़ी पकौड़ा, मेथी पालक, आलू मटर, टमाटर, दाल अरहर, दाल मटर, दाल मसूर, दाल उड़द, दाल मिक्स, दाल मखनी, दाल तड़का, दाल फ्राई, चावल सादा, पुलाव, चावल जीरा, अचार आम, अचार नींबू, अचार करेला, अचार कटहल, अचार गाजर, भरवा मिर्च, अचार मिश्रित, रायता, पापड़, चिप्स, सलाद इत्यादि। ये उसमें मेनू जो होता है उसमें क्या होते हैं, लिखा रहता है। तो हम क्या करेंगे, उस मेन्यू को देख करके हम क्या करेंगे, अब जो हमें अच्छा लगेगा उसको क्या करेंगे, हम बनाएँगे और मेन्यू ऐसे बनाएँगे अपने घर में, जिससे जो हमारे जो मेहमान आएँगे उनसे पूछेंगे आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगता है, क्या बनाएँ आपके लिए। जैसे हम होटल रेस्टोरेंट में जाते हैं, ऐसे मेन्यू हमारे हाथ में वहाँ के वर्कर देते हैं, तो वैसे ही मेन्यू हमने क्या करना है, ऐसा बनाना है। अनुमान और कल्पना। फास्ट फ़ूड यानी तुरंत भोजन के नफ़े नुकसान पर कक्षा में वाद विवाद करें। और इसमें कक्षा में क्या करना है, वाद विवाद करना है कि खा फास्ट फ़ूड खाने से फ़ायदा है, नफ़े नुकसान पर कक्षा वाद विवाद करना है। इसमें हमें फ़ायदा होता है या नुकसान होता है, इसमें क्या करना है, हमें वाद विवाद करना है। पक्ष विपक्ष होते हैं वाद विवाद में, जैसे बीस बच्चे हैं तो बीस बच्चे में से दस पक्ष में होंगे, दस विपक्ष में होंगे। वह पक्ष वाले जो है खाने से, जो फास्ट फ़ूड को खाने से फ़ायदा होता है बताएँगे, कम समय में बनता है यह और इसमें कम पैसों में इस मिल जाता है, और भी इसका मतलब विस्तार से उसकी व्याख्या करेंगे। पक्ष विपक्ष वाले उस उसके फ़ायदे बताएँगे, एक फ़ायदे बताता है, एक नुकसान बताता है, ठीक है। तो ऐसा वाद विवाद कराया जाता है कक्षा में फास्ट फ़ूड पर। हर शहर कस्बे में कुछ ऐसी जगहें होती हैं जो अपने किसी खास व्यंजन के लिए जानी जाती हैं। आप अपने शहर कस्बे का नक्शा बनाकर इसमें ऐसी सभी जगहों को दर्शाएँ। और हमें क्या करना है कि एक नुक्शा, एक नक्शा बनाना है अपने जिस गाँव शहर में रहते हैं और वहाँ कौन सी ऐसी चीज़ है जो क्या है, बहुत वहाँ का व्यंजन बहुत प्रसिद्ध है, बहुत फेमस है। जैसे मैंने बताया था ना आपको, मथुरा के पेड़े, आगरा के पेठे, नम, दिल्ली के छोले कुलचे, मुंबई की पाव भाजी, ऐसे ये प्रसिद्ध हैं। वैसे आपके गाँव आस पास कौन सा व्यंजन है जो बहुत क्या है, प्रसिद्ध है? जैसे अल्मोड़ा के बाल मिठाई उत्तराखंड में। ऐसे आप उदाहरण लिख सकते हैं वहाँ का एक नुक्सा नक्शा बना करके और वहाँ आपका जो स्थानीय खास व्यंजन है उसके बारे में लिखना है। खान पान के मामले में शुद्धता का मसला काफ़ी पुराना है। आपने अपने अनुभव में इस तरह की मिलावट को देखा देखा है। किसी फ़िल्म या अखबारी खबर के हवाले से खान पान में होने वाले मिलावट के नुकसान की, की चर्चा कीजिए। इसमें क्या करनी है? चर्चा करनी है कि भाई आजकल खान पान शुद्धता स्वास्थ्य के लिए अत्यंत आवश्यक है। अब लोग क्या करने लगे हैं? बहुत क्या करने लगे हैं इसमें? अशुद्ध खाद्य पदार्थ कई तरह की बीमारियों को न्योता देते हैं। क्या करते हैं? कई अनेक प्रकार की बीमारियों को न्योता देते हैं अशुद्ध जो पदार्थ होते हैं। आजकल आजकल खाद्य पदार्थों में मिलावट बढ़ती ही जा रही है। हम दूध में से ही इसकी शुरुआत कर सकते हैं। दूध में पानी मिलाना तो अब सामान्य सी बात हो गई है। पिसे हुए मस, मसालों पर भी कई तरह की मिलावट की जा रही है। हाल ही में अखबारों में यह खबर आई थी कि मेडीमे रेडीमेड मसालों में घोड़े की लीद मिलाई जा रही है, जो स्वास्थ्य के लिए अत्यंत क्या है, हानिकारक है। आज, आजकल तो ऐसी कई मिलावटें होने लगी हमारे जो खा, खाने वाले व्यंजन हैं, उनमें तो ऐसा हमने एक चर्चा करनी है इस नुकसान मत, इस खान पान में जो शुद्धता पे ऐसे चर्चा करनी है, क्या नुकसान हो रहा है हमारे खान पान के उसमें। अब भाषा की बात है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब इसके भाषा की बात अब ये इतना फिर कभी पढ़ाएँगे, लेकिन जो आपके लिए जो इम्पोर्टेंट था मैंने ये बता दिया प्रश्न उत्तर इसमें इतने आते हैं। और शेष फिर अगले चैप्टर अगले पार्ट में आपको बताएँगे।